हरिओम श्री राम अम्बज्ञ नाथ संवित। मैं Mrutunjay Yadav, वर्ली कोलीवाड़ा उपासना केंद्र से। मेरे दो अनुभव एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। मेरा जो पहला अनुभव है वो हेल्थ से रिलेटेड है। आ, बात 2011 की है। 2011 में मैंने एमबीए किया था मार्केटिंग से और फ्रेश पास आउट था। और जैसे कि जैसे पास आउट हुआ था तो उसी समय पे जॉब प्लेसमेंट्स वगैरह भी थे। तो उसी समय पे एक स्किन एलर्जी टाइप हो गया, जहाँ पे अगर मैं थोड़ा भी धूप में बाहर निकलता था तो चेहरा पूरा लाल हो जाता था। ऐसा लगता था कि पूरा जल गया है, लाल हो गया है। तो बहुत सारे डॉक्टरों को मैंने बताया, मेरे को लगा कि नॉर्मल इशू रहेगा, स्किन कंडीशंस रहेगा। चार महीने, पाँच महीने, छः महीने हो गए, बहुत सारे अलग अलग डॉक्टर्स को बताया, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और उसी समय पे क्योंकि जॉब का भी था और ये था कि अब पढ़ाई पूरी हो गई है तो जॉब पे जल्दी से जल्दी लगना है, लेकिन ये स्किन कंडीशंस की वजह से तो कहीं इंटरव्यू के जाना था तो ऑकवर्ड लगता था, क्योंकि चेहरा पूरा लाल रहता था। तो एक मन में कॉन्शियस फीलिंग रहता था कि जाएंगे तो सामने वाला क्या सोचेगा इंटरव्यू में। तो उस वजह से मैंने पहले सोचा कि मैं ये स्किन कंडीशन का क्लियर करा के ले लेता हूँ, फिर जॉब पे लगता हूँ। तो इस चक्कर में छः आठ महीने मैं घर पे ही बैठा रहा। फिर अलग अलग डॉक्टर को मैंने बताया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर मैं सुचित दादाजी के पास गया, उनको मैंने मेरी तकलीफ़ बताई। उन्होंने देखते ही बोला कि अरे कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुरंत ठीक हो जाएगा। जैसे ही उनका मैंने दवा स्टार्ट किया, दो हफ्ते के अंदर मेरा वो जो स्किन कंडीशन जो छः आठ महीने से अलग अलग डॉक्टरों को मैं दिखा रहा था और नहीं ठीक हो रहा था, वो अचानक से धीरे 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 आप बोलेंगे तो क्योर होते गया, मुझे पता भी नहीं चला कि क्योर हो गया। तो ये तो रहा मेरा पहला अनुभव। अब मैं आ रहा हूँ मेरे मेन अनुभव पे, जो है जॉब से रिलेटेड। जैसे मैंने अभी बताया कि मैं 2011 में एमबीए पास आउट हूँ मार्केटिंग से, तो क्योंकि स्किन कंडीशन की वजह से छः महीने में घर पे बैठ गया, तो ये था कि अभी खुद से जॉब ढूंढना था, क्योंकि कॉलेज का प्लेसमेंट तो ख़त्म हो गया था। तो मैंने अलग अलग लोगों को अप्रोच किया, अलग अलग लोगों से मिला और सबको मैंने बताया कि मैं जॉब के लिए देख रहा हूँ, तो अगर कहीं पे वैकेंसी रहेगा तो आप मुझे बताइए। कहीं पे ऐसा होता था कि बहुत ही, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि कोई काम बड़ा या छोटा है, क्योंकि परम पूज्य Bapu ने ही बोला कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, लेकिन ये एक मन में रहता है कि जिस प्रकार का आपने एजुकेशन लिया है, अगर उस प्रकार के आप जॉब में लगेंगे तो अच्छा रहेगा, एक मेंटल सेटिस्फैक्शन भी रहता था। तो कई बार ऐसा होता था कि जिस जॉब के लिए जाते थे वो जॉब फील्ड से रिलेटेड नहीं रहता था। कई बार मन होता था कि हाँ ये जॉब अच्छा है, लेकिन लग नहीं पाता था। फिर ऐसा भी दौर आया कि कंटिन्यू मैं इंटरव्यू देते गया और हर इंटरव्यू में रिजेक्ट होते गया। तो मन में एक नेगेटिव फीलिंग आ गई कि क्या केपेबल नहीं हूँ क्या हूँ, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं विश्वास तो था कि कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा है, ठीक है, और जो सब्जेक्ट रिलेटेड नॉलेज है वो भी अच्छा है, हो जाएगा, लेकिन हो नहीं पा रहा था।
तो फिर हुआ यूँ कि एक दिन मैं एक पहचान वाले थे उनके यहाँ गया, वो जॉब कंसल्टेंसी चलाते हैं, ठीक है। तो गए, उन्होंने मेरा इंटरव्यू लिया। अब इंटरव्यू लेने के बाद उन्होंने मुझे बोला आपको वोडाफोन के गैलरी में काम करना है। जैसे कि मैंने बोला कि Bapu ने भी बोला कि कोई काम बड़ा या छोटा नहीं है, लेकिन मैंने उनको बोला सर देखिए काम बड़ा या छोटा नहीं है, लेकिन एटलीस्ट मैंने एमबीए किया तो मेरे लायक एटलीस्ट कुछ आप ओपनिंग दीजिए। तो ये मेरा बात सुन के वो भड़क गए और मेरे को चैलेंज दिया कि अगर आपको दस हज़ार से ज़्यादा अगर किसी ने पगार दे दिया और रख लिया कहीं जॉब पे तो मैं अपना फील्ड छोड़ दूंगा। तो अब Bapu की इच्छा है कि क्या था, लेकिन वो गुस्सा भी मेरे को आया और मैंने उनको बोला कि आप अपना फील्ड छोड़ने के लिए तैयार रहिए, और मैं वहाँ से निकल गया। तो और निकलने के बाद मैंने दुगने जो से लोगों को मैंने वापस से कांटेक्ट करना चालू किया। मेरा एक बहुत ही क्लोज फ्रेंड था जो हॉस्टल में मेरे साथ रहता था, तो वो न्यूज़पेपर में था, तो उसके ही डिपार्टमेंट में एक वैकेंसी निकली। तो उसने मुझे बोला कि मैं मेरे बॉस से बोल देता हूँ आ जा तू। तो मैं बोला ठीक है। तो मैं सब प्रिपरेशन मेरा करके गया, मैं मेरा रेज्यूमे सीवी में मेरा सब डिटेल्स में पढ़ के गया, मार्केटिंग के बारे में पढ़ के गया। जाते वक्त मैंने प्रार्थना की Bapu से कि कई छः आठ महीने से कहीं नहीं हो रहा है, मुझे घर पे बैठना अच्छा नहीं लग रहा है, और अब आप साथ दीजिए और मुझे आगे लेके जाइए। तो उसके बाद मैं गया इंटरव्यू में, तो इंटरव्यू तीन या चार लेवल के इंटरव्यूज़ हुए, और पहला इंटरव्यू जो था वो मेरे फ्रेंड के इमीडिएट बॉस के साथ, वो क्लियर हुआ। फिर दूसरा इंटरव्यू, तीसरा इंटरव्यू जो था वो सीईओ के साथ था। तो उन्होंने बोला कि सीईओ अभी तीन बजे अवेलेबल रहेंगे, तो आप तीन बजे आइए, अभी ये आपके दो इंटरव्यू क्लियर है, आप टेंशन मत लीजिए, तीन बजे आइए। तो मैं बोला अभी दो घंटे हैं, मैं कंपनी में बैठ के क्या करूँगा। तो पता नहीं ऐसे बैठा था, तो Bapu की इच्छा, तो ख्याल आया कि गुरु क्षेत्रम दर्शन करके आते हैं। वहाँ पे मैंने दर्शन किए और Bapu से मैंने प्रार्थना की कि ये आखिरी इंटरव्यू है, क्लिक हो जाए बस। और फिर प्रार्थना करके मैं तुरंत वापस से दो ढाई बजे के पहले मैं वहाँ पे पहुँच गया। तो वहाँ गया, सीईओ ने कुछ बेसिक क्वेश्चंस पूछे, दो चार एजुकेशन से रिलेटेड, और फिर उन्होंने ओके कर दिया और मेरा जॉब लग गया। और एक मेरा बोलना ये था कि शुरुआत से जैसे मैंने कहा कि आध्यात्म में मेरा उतना रुचि नहीं था, तो जिस मात्रा में मैंने Bapu का नाम लिया, मैंने उनकी पूजा की, उससे कई गुना ज़्यादा मात्रा में उन्होंने आशीर्वाद बनाए रखा है, उन्होंने आशीर्वाद दिया, उन्होंने आगे का मुझे रास्ता बताया। फिर मैंने एक साल तीन महीने जॉब करने के बाद फिर ये था कि जॉब में मेरा मन नहीं लग रहा था, तो ये था कि मुझे क्लासेस ओपन करना था। तो अभी ये था कि जॉब मुश्किल से मिला था, तो करे कि नहीं करे। तो पिताजी थे, पिताजी गए, पिताजी ने पूछा सुचित दादा से कि बच्चा जॉब ना करके क्लासेस ओपन करना चाह रहा है। दादा ने तुरंत बोला कि अरे ज़माना उसी का है, करने दो, बिल्कुल सही है। फिर उसके बाद मैंने जॉब से रेजिग्नेशन दिया और मेरा क्लासेस मैंने चालू किया, जो कि बहुत अच्छा चल रहा है। उसके अलावा एट प्रेजेंट अब मैं एडवोकेसी हूँ, एडवोकेट हूँ और अभी सेशन कोर्ट में प्रैक्टिस करना मैंने स्टार्ट किया है। तो मेरा अनुभव ये रहा है कि मैंने जितना Bapu को याद किया है, मैंने जितना उनकी प्रार्थना की है, उससे कई गुना ज़्यादा उन्होंने हमेशा मुझ पर आशीर्वाद बनाए रखा है। श्री राम अम्बज्ञनाथ संबित।